रोना उसी के सामने जो आँसू गिरने का दर्द समझ सके। दुआएँ लेना उसी से जो दुआएँ दिल से दे सके। और रिश्ता रखना उसी से जो आपके रिश्ते का मोल समझ सके। जख्म वही है जो छुपा लिया जाए, जो दिखा दिया जाए उसे तमाशा कहते हैं। मतलबी इंसान ही अच्छे होते हैं जिन्हें खुद के सिवा किसी से भी कोई भी मतलब नहीं होता। और एक हम थे जो दूसरे के मतलब रखते हुए खुद को ही समझ नहीं पाए। वो लोग कभी भी किसी के नहीं होते हैं जो दोस्त और रिश्तों को कपड़े की तरह बदलते हैं। रिश्ते खराब होने की एक वजह यह भी है कि लोग अक्सर टूटना पसंद करते हैं, लेकिन झुकना पसंद नहीं करते। कमाल की बात है ना, पैसा इंसान के ऊपर ले जा सकता है, लेकिन इंसान पैसा ऊपर नहीं ले जा सकता। किसी के अंदर प्रेम जगाकर उसे छोड़ देना उसकी हत्या करने के बराबर है। क्रोध और आंधी दोनों बराबर होते हैं, शांत होने के बाद ही पता चलता है कितना नुकसान हुआ है। सही बातें पढ़ने की आदत हो तो सही बातें करने की आदत अपने आप बन जाती है। एक अलग ही पहचान बनाने की आदत है मेरी, क्योंकि तकलीफ़ों में भी मुस्कुराने की आदत है मेरी। क्यों बनूं मैं किसी और की तरह, जब ज़माने में कोई मुझसा नहीं। कांटों का क्या गिला जो मजबूर है, अपनी फितरत दुख तो तब हुआ जब फूल भी जख्म देने लगे। रात भर जलता रहा ये दिल उसी की याद में। समझ में नहीं आता कि दर्द प्यार करने से होता है या याद करने से। मन की सोच अगर सुंदर हो तो सारा संसार सुंदर लगता है। उजड़ा उजड़ा सा शहर लगता है, हमें तो एक कुदरत का कहर लगता है। इंसान ने की ऐसी भी क्या तरक्की कि आजकल इंसान को ही इंसान से डर लगता है। तमन्नाएँ जब दिल से रुखसत हो गई, यकीन मानिए ज़िंदगी में फुर्सत ही फुर्सत हो गई।
होता होगा चुप रहने का लोगों में, हमें तो साफ साफ कहने का ऐब है यारो। पनाह मिल जाए रूह को जिसका हाथ छूकर उसी हथेली पर अपना घर बना लेना। पहले जो आय में बड़े होते थे उनका सम्मान होता था, अब जो आय में बड़ा होता है उसका सम्मान होता है। अक्सर हम उन्हीं लोगों के हाथे अपना मजाक बनवाते हैं जिन्हें हम अपने कमज़ोर लम्हों में अपनी सारी सच्चाई बता देते हैं। कुछ लोगों को तो इसलिए भी जो रहे जो रहे हैं क्योंकि वो मर नहीं सकते। दुनिया का यही दस्तूर है, साथ वहाँ तक मतलब जहाँ तक। रिश्तों को तोड़ने के लिए गलतियों की ज़रूरत नहीं पड़ती, स्वार्थ पूरा होते ही रिश्ता अपना आप टूट जाता है। जिसकी गलतियों से भी मैंने रिश्ता निभाया है उसके बार बार मुझे फालतू होने का एहसास दिलाया है। अगर एक बार रिश्ते को बचाने के लिए झुक जाओ तो लोग गलतफहमी पाल लेते हैं कि अब ये हर बार झुकेगा। ऊंचाई पर वही पहुँचते हैं जो प्रतिशोध की बजाय परिवर्तन की सोच रखते हैं। जिस इंसान की सोच और नीयत अच्छी होती है, भगवान उसकी मदद करने किसी न किसी रूप में ज़रूर आते हैं। ये कलयुग है, यहाँ लोग अपनी परेशानी से कम दूसरों की खुशी से ज़्यादा दुखी होते हैं। समय के साथ बदल जाना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि समय बदलना सिखाता है, रुकना नहीं। जब किसी व्यक्ति को किसी अपने से धोखा मिलता है तो वो किसी भी इंसान पर भरोसा करने से पहले हज़ार बार सोचता है। एक बार पूरे मन से किया गया प्रयास सैकड़ों अधूरे प्रयासों से ज़्यादा प्रभावी होता है। याद रखिए, ज़िंदगी खुशहाल होती नहीं है, उसे खुशहाल बनाना पड़ता है। आज ईश्वर ने आपसे वो लिया है जिसे खोने की आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते, तो आज वो किसी ऐसा भी देगा जिसे पाने का आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। जब सोच में ही बीमारी लग जाए तो इंसान होश में भी होकर बेहोश ही रहता है। हर किसी को अच्छा समझना छोड़ दो, क्योंकि अंदर से लोग वो नहीं होते जो ऊपर से दिखाई देते हैं। झूठ भी कितना अजीब है ना, खुद बोलो तो अच्छा लगता है, दूसरा बोले तो गुस्सा आता है। ज़िंदगी में कठिनाइयाँ आए तो उदास मत होना, क्योंकि कठिन रोल हमेशा अच्छे एक्टर को ही दिए जाते हैं। कितनी अजीब है दुनिया, यहाँ झूठ नहीं सच बोलने से रिश्ते टूट जाते हैं।
पहली बार में हम हमेशा गलत इंसान को पसंद कर लेते हैं और जब अच्छे लोग मिलते हैं तो हम एतबार करना ही छोड़ देते हैं। कोई आपके साथ जैसा व्यवहार करे उसके साथ वैसा ही व्यवहार ना करके आप जैसे है वैसा व्यवहार कर, क्योंकि आपकी पहचान उसका व्यवहार है। नहीं रही शिकायत अब मुझे तेरी नज़रअंदाजी से, तू वाकियों को खुश रख कर हम तन्हा ही अच्छे हैं। अच्छे दोस्त उन सितारों की तरह होते हैं जो भले रोशनी में ना दिखाई देते हैं, पर मुश्किल हालातों में हमेशा साथ देते हैं। जो लोग दिल के अच्छे होते हैं, दिमाग वाले उनका जमकर फ़ायदा उठाते हैं। झूठे व्यक्ति की ऊंची आवाज़ सच्चे व्यक्ति को चुप करा देती है, लेकिन सच्चे व्यक्ति का मौन झूठे व्यक्ति की जड़ें हिला देती है। खामोश रहकर खरीद ली दूरियां हमने, शब्द खर्च करना हमने ज़रूरी नहीं समझा। बाहर से सुलझा हुआ दिखने के लिए अंदर से बहुत उलझना पड़ता है। दुनियादारी से रूबरू हुआ तो ये पता चला कि जिस्म में ज़मीर होना उतना ज़रूरी नहीं जितना कि जेब में पैसा होना ज़रूरी है। वो इंसान जो तुम्हें वक्त देना ज़रूरी नहीं समझता, तुम्हें क्या लगता है वो तुम्हारा साथ निभाएगा? दर्द सहते सहते इंसान उस मोड़ पे आ जाता है कि उसे हर नया दर्द छोटा लगने लगता है। वक्त जब करवट लेता है तो बाजियां नहीं, ज़िंदगी बदल देता है। तमाशा सच का ही होता है, झूठ की तो हमेशा तारीफ ही होती है। अगर कोई चुप रहता है तो उसका मतलब ये नहीं कि वो बेवकूफ़ है, उसे कुछ नहीं आता। मैंने अक्सर बुद्धिमान को कम बोलते और मूर्ख को ज़रूरत से ज़्यादा बोलते देखा। सच्चे लोगों को शायद झूठ का पता ना हो, लेकिन झूठे लोगों को सच का हमेशा पता होता है। खुशनसीब हो तुम कि कोई तुम्हें मानता है, तुम्हारी फ़िक्र करता है, तुम्हारे हर मूड को संभालता है। कभी तुम भी उसका साथ दो हमेशा, तुम ही नहीं बल्कि वह भी तुम्हारे प्यार को डिस्वर्स करता। मोहब्बत तो अधूरी रही हमारी, मगर बर्बाद हम पूरे हुए। अब इतनी ज़्यादा समझ आ गई है कि ना तो किसी से बहस करते को करने को मन करता है और ना ही किसी को समझने का मन करता है। बस कसूर इतना था कि जीना चाहा तो ज़िंदगी दूर थे, हम मरना चाहा तो जीने को मजबूर थे हम। सर झुकाकर कबूल कर ली हर सज़ा, बस कसूर इतना था कि बेकसूर थे हम।
इसको कभी भी हैसियत के तराजू में मत तोलना, क्योंकि इश्क दिल देखकर होता है, हैसियत देखकर नहीं। बहुत कुछ देती है ज़िंदगी, किसी पर यकीन करो तो धोखा और ना करो तो अकेलापन मिलता है। चलो अच्छा हुआ, पता तो चला, बहुत करीबी बढ़ाने से रिश्ते टूट भी जाते हैं। किसी एक्सरे में भी नहीं आते हैं वो जख्म जो हमारे अपने हमें दे जाते हैं। जब किसी का भी नज़रअंदाज करने की हद हद पार कर जाए तो अजनबी बन जाना ही मुनासिब होता। बातों से दिए गए तानों के जख्म बड़े गहरे होते हैं, कत्ल भी हो जाते हैं और खंजर भी नहीं दिखते। जहर एक न दिया और जहरीले सभी लगने लगे। आप कितने ही मिडिल क्लास के क्यों ना हो, लेकिन आपको सोच हमेशा हाई क्लास की होनी चाहिए। किसी का बुरा करके कभी खुश मत होना, क्योंकि जब ऊपर वाला हिसाब करता है तो वो संभलने के तो क्या, रोने के भी लायक नहीं छोड़ता। हवाएँ अगर मौसम का रुख बदल सकती है तो दुआएँ मुसीबत के पल भी बदल सकती हैं। पानी का स्वाद तब लिया जाता है जब आप प्यासे होते हैं। ठीक उसी तरह एक सच्चे इंसान के प्रेम और उसका महत्व तब पता चलता है जब आप अकेले होते हैं। जितना गहरा प्यार होता है, उतना ही गहरा वार होता है। संभाल कर रखी हुई चीज़ और ध्यान से सुनी हुई बात कभी ना कभी काम ही आ जाती। अच्छी सेल्फी लेने से अच्छी इमेज नहीं बनती। अच्छे काम और मेहनत करने से अच्छी इमेज बनती है। एक वक्त तक सबका साथ रहा, फिर एक एक करके सबने औकात दिखा दी। बहुत मिलेंगे तुम्हें इस दुनिया में वफा के नाम पर लूटने वाले, पर तेरे खातिर कोई अपनी आँखें नम करे तो उसे मेरा सलाम कहना। नहीं है मलाल इश्क में नाकामी का, सुना है अधूरी मोहब्बत की मिसालें दी जाती हैं। मुश्किलों से कह दो उलझा ना करो हमसे, हम हर हाल में जीना का हुनर रखते हैं। बिना कुछ कहे ही तेरे जाने का मलाल आज भी है, किसी वजह से तुम गए मुझे ये सवाल खुद से आज भी है। कुछ रिश्ते कुदरत खराब करती है ताकि हमारी ज़िंदगी खराब ना हो।
जीवन में हमसे ज़्यादातर गलतियाँ तो इसलिए होती है कि जहाँ हमें विचारों से काम लेना चाहिए वहाँ हम भावुक हो जाते हैं और जहाँ भावुकता की ज़रूरत होती है वहाँ हम विचारों को अपना लेते हैं। चापलूसी भी एक कला है जो स्वाभिमानी कभी नहीं सीख सकता। और स्वाभिमानी होना भी एक गुण है जो चापलूस इंसान में कभी नहीं हो सकता। हद से ज़्यादा खतरनाक होते हैं दो मुँह वाले, चाहे वो सांप हो या इंसान हो। रिश्तों को वक्त दिया जाता है, बहाने नहीं। कल जितनी हसरत थी तुझे पाने की, आज उतनी ही हसरत है तुझे भूल जाने की। जो भी होता है अच्छे के लिए ज़रूर होता है, मगर वो होते हुए कभी भी अच्छा नहीं लगता। जो तुम्हें तकलीफ़ में देखकर खुद रो पड़े, वो इंसान तुम्हें कभी भी तकलीफ़ नहीं दे सकता। चारों तरफ़ से बनती बात बिगड़ जाती है जब ज़िंदगी आपके खिलाफ हो जाती है। थोड़े टेढ़े रहोगे तो चलते रहोगे, पूरे सीधे हुए तो बात ही खत्म। मैंने देखा है टूटा हुआ इंसान हमेशा अकेला रहना ही पसंद करता।